Hello everyone, welcome back. कैसे हैं फ्रेंड्स आप सब? होप सो अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। सो, मैं भी यहाँ ठीक हूँ बिल्कुल। और आज दिन है बुधवार और टाइम हो रहा है अभी पाँच बज रहे हैं जी हाँ। और अभी यहाँ बन रही है शाम की चाय। आज मैंने ब्लॉग शाम से शुरू किया है। दिन में ऐसा कुछ इतना था नहीं, सोचा तो था कि मॉर्निंग से शुरू करूँगी, लेकिन इतना कुछ ख़ास था नहीं, तो मैंने सोचा तो शाम को ही शुरू करते हैं आज ब्लॉग, क्योंकि कल मैं गई थी रुद्राभिषेक में, तो वहीं था भंडारा, तो हम लोगों ने दिन का खाना तो वहीं हो गया था और शाम के लिए मेरी बहन ने पैक कर दिया था। तो आज मॉर्न कल हाँ कल खाना हो गया था थोड़ा हैवी, तो हम लोगों ने मॉर्निंग में ब्रेड और मट्ठा का नाश्ता किया और दाल चावल लंच में बनाया था। तो बस यही था मॉर्निंग में, इसीलिए कुछ ज़्यादा शूट नहीं किया मैंने। तो इवनिंग से आज शुरू कर रही हूँ मैं। तो यहाँ बहुत पुराना नाश्ता मैंने निकाला है, होली का नाश्ता है ये, इसमें कुछ चोंगे हैं, फ्राइम वगैरह है। तो मैंने सोचा चलो आज यही करते हैं। और एक तरफ बन रही है मेरी चाय, जिसमें और यहाँ आ गई हैं ये शैतानी करने के लिए। इसका दिन भर कुछ ना कुछ लगा ही रहता है, बस कहीं कुछ यहाँ करेगी वहाँ करेगी, बस स्कूल से आ जाने के बाद इसका बस शुरू रहता है हर समय। और कैमरे के आगे आके बस। तो बस हम लोगों की चाय अब रेडी हो गई, अभी चाय पियेंगे। उसके बाद मुझे थोड़े बर्तन पड़े हैं सिंक में, बर्तन धुलने हैं और जाना है मार्केट। मार्केट एक्चुअली इसलिए जाना है कि बड़ी वाली बेटी के शूज़ स्कूल के हो गए हैं ख़राब, तो उसे लेने जाना है। देखते हैं मौसम कैसा है, लेकिन जाना तो है ही है ही, तो जाऊंगी ये भी मार्केट में। डिनर की मैंने पूरी तैयारी करके रख दी है, क्योंकि कहीं से आने के बाद में बड़ा बड़ा आलस आता है खाना बनाने में, तो इसलिए मैं कहीं भी जाती हूँ तो पहले खाने की तैयारी करके जाती हूँ, जिससे वो फटाफट बन जाए। तो यहाँ चाय बन गई मेरी, मेरी है, मेरी हस्बैंड की है, मेरे हस्बैंड की है और मेरी सास की है। बस अभी थोड़ा सा चाय पियेंगे और थोड़ी गपशप करेंगे, फिर निकलेंगे। Then यही मैंने बहुत थोड़ी थोड़ी चाय बनाई है, क्योंकि ज़रा सा पानी बरसा है और बहुत गर्मी हो गई है, तो इसलिए आधा आधा कप हम लोगों ने चाय बनाई है।
सो फ्रेंड्स, मैं आ गई हॉल में और यहाँ मम्मी बैठी हुई हैं, ये हैं और हम लोग बस चाय एंजॉय कर रहे हैं। और ये सब बर्तन इधर उधर बच्चे पी के डाल देते हैं, ये नहीं सोचते कि सिंक में डाल दें। और मैं मार्केट से आ चुकी थी और शाम की बस आरती, संध्या की आरती जो होती है वो मैंने की और खाना बनाने में लग गई थी। और खाने में आज बन रहा है panjabi style लेयर्ड वाला पराठा। जी हाँ, lachha paratha, यूपी साइड में lachha paratha बोलते हैं। lachha paratha बनना है और पनीर की भुर्जी। और पनीर की भुर्जी इसलिए बन रही क्योंकि ट्यूसडे को गई थी मैं रुद्राभिषेक में, तो दूध रखना भूल गई मैं फ्रिज में, तो थोड़ा सा मुझे लगा कुछ गड़बड़ है इसमें, तो मैंने आते ही उसे गर्म किया और थोड़ा सा विनेगर उसमें डाल के पनीर निकाल लिया था। तो सोचा अब इसको तो यूज़ करना ही है, वैसे भी मेरे बच्चों को पनीर पसंद आता है बहुत, कुछ ना कुछ बनते ही रहता है, पनीर का पराठा हो या पनीर भुर्जी हो या पनीर की सब्ज़ी हो, तो उन्हें पसंद है पनीर। तो आज पनीर भुर्जी और lachha paratha बनने का था। बोले आज पनीर भुर्जी बना दो मम्मी, तो उसके साथ में lachha paratha हो जाएगा। तो बस वही तैयारी पूरी करके गई थी मैं और यहाँ आके फटाफट मैंने बना लिया। पहले मैं भुर्जी बनाने वाली थी, लेकिन हस्बैंड बोले नहीं पराठा पहले बना लो, भुर्जी बाद में बनाना, साथ में बैठ के सब लोग खाएंगे। तो यहाँ ऐसे ही मैं इस तरीके से आप पराठा बना के देखिए, काफ़ी अच्छे पराठे बनते हैं, बिल्कुल लेयर्ड एक एक अलग अलग हो जाती है। आप देखिए अभी ये सब रोज़ रोज़ तो चलो खाने में अच्छा सही नहीं रहता है, लेकिन कभी कभार तो चलता है। और वैसे भी मैं पराठे घी से बनाती हूँ तो ज़्यादा नुकसान नहीं देते हैं। और ये देखिए आप इसकी लेयर आप देख सकते हैं कितनी अच्छी लेयर हुई है। तो जैसे मैं बना रही हूँ उस तरीके से आप बना के देखिए पराठे, काफ़ी अच्छी लेयर निकलती है और पराठे काफ़ी सॉफ्ट बनते हैं। और ऐसे दबा दबा के आप पूरा सेक लीजिए और बहुत अच्छा बनता है पराठा। सो ऐसे ही मैं सारे पराठे बना के सेक लूँगी और एक एक करके पूरा सेकती जाऊँगी और फिर बनाते हैं पनीर भुर्जी। ओके, यहाँ लगभग मेरे पराठे हो गए हैं। मैंने काफ़ी वीडियो स्किप किया है, यहाँ पे कट काफ़ी लगाए थे। और ये मेरा लास्ट पराठा है, बन चुका है पराठा। और आप बताइए कैसी है वहाँ पर बारिश? बारिश वगैरह ठीक ठाक हो रही कि नहीं? कि यहाँ फर्रुखाबाद जैसी बारिश हो रही है, यहाँ तो बहुत ही बुरा हाल है। बस सड़कें गीली हो जाती हैं, कीचड़ हो जाता है, बाकी कुछ नहीं।
चलिए क्या कर सकते हैं, मौसम पे तो अपना बस है नहीं। देन सो मैं यहाँ बना रही हूँ पनीर भुर्जी। मैंने कढ़ाई दी चढ़ा अपनी और इसमें मैंने जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाला है जो कि मैंने घर पर ही बनाया है। अगर आपको उसकी रेसिपी चाहिए तो उसका लिंक मैं अपने वीडियो में डाल दूँगी, आई बटन में डाल दूँगी। और यहाँ पे मैंने जीरा डाला है, ऑनियन डाला है और थोड़ा सा ग्रेट करा हुआ अदरक भी डाला है। और इस समय मेरे पास शिमला मिर्च नहीं है, नहीं तो मैं वो भी डाल देती। और ये टमाटर डाला है। टमाटर के पीसेस मेरे थोड़े बड़े हैं, वो मैंने जल्दबाजी में कट करे थे इस तरीके के। और आप चाहें तो थोड़ा छोटे काट सकते हैं, तो उसे गलाने में थोड़ा टाइम कम लगेगा। और इसे मैं, मुझे गलाना पड़ा था अच्छे से। वीडियो मैंने यहाँ पर स्किप किया हुआ है और फिर पनीर मैंने डाल दिया है। आप चाहे तो ग्रेट करके डाल दीजिए, मैंने ऐसे ही हाथ से अपने मसल के तब डाला था। और यहाँ मैं धनिया डाल रही हूँ और कसूरी मेथी भी आप डाल सकते हैं, उसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। सो मेरी पनीर भुर्जी तैयार है। अब हम लोग डिनर करेंगे साथ में बैठकर सब लोग। और आपको मेरे ब्लॉग्स कैसे लग रहे हैं प्लीज़ एक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जो लोग इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि इस चैनल पे आपको मेरी डेली लाइफ रूटीन मिलेगा, मेरी शॉपिंग भी मिलेगी और ट्रेवल ब्लॉग भी मिलेंगे। सो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा और आगे और भी अच्छे अच्छे ब्लॉग्स आएंगे। सो फ्रेंड्स, यही है आज का ब्लॉग, इसे मैं यहीं पर एंड करती हूँ। Till then bye bye.